Question number 8. In this question it is saying that Vikas can cover a distance in 1 hour 24 minute by covering two third of distance at 4 km per hour and the rest at 5 km per hour. The total distance is. इस क्वेश्चन को भी आप दो तरीके से सॉल्व कर सकते हो और ये क्वेश्चन चीख चीख के बोल रहा है कि हमें शॉर्टेस्ट मेथड से सॉल्व करके बता दो। कोई भी अगर डिस्टेंस है तो उसका टू थर्ड डिस्टेंस है और वन थर्ड डिस्टेंस है। इसने टू थर्ड डिस्टेंस ट्रेवल करा है फोर किलोमीटर पर आवर पे और वन थर्ड डिस्टेंस इसने ट्रैवल करा है फाइव किलोमीटर पर आवर पे। तो अगर देखोगे इनमें से कोई भी ऑप्शंस को लोगे, जैसे मान लो तुमने 18 लिया तो 18 का टू थर्ड कितना होगा 12। 12 किलोमीटर को अगर 4 से ट्रैवल करोगे तो 3 आवर्स लगेगा। टोटल टाइम ही हमारा वन आवर ट्वेंटी फोर मिनट है। अगर आपने 12 लिया तो किलोमीटर का टू थर्ड कितना होगा 8, 8 को 4 से ट्रैवल करोगे तो टोटल टाइम कितना लगेगा 2 आवर्स। ये तो खुद का ही टाइम टोटल टाइम से ज़्यादा है। तो सीधा सीधा ऑप्शन दिखता है कि एक ही डिस्टेंस होगा, वो कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर बी। 6 का टू थर्ड, तो 6 का टू थर्ड कितना होगा 4 किलोमीटर और वन थर्ड कितना होगा 2 किलोमीटर। 4 किलोमीटर का डिस्टेंस 4 के स्पीड से ट्रेवल करोगे तो कितना टाइम लगेगा 60 मिनट, और 2 किलोमीटर का डिस्टेंस 5 से ट्रेवल करोगे तो कितना टाइम लगेगा two by five into sixty, that imply twenty four minute. तो हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। लॉजिकली सोचोगे तो कुछ करने की जरूरत नहीं है। अब कॉन्सेप्ट मेथड से देख लेते हैं कैसे सॉल्व करेंगे। टोटल डिस्टेंस अज्यूम कर लो थ्री डी है, तो इसका टू थर्ड कितना पार्ट होगा टू डी और वन थर्ड कितना होगा D. Two D upon four plus D upon five, ये वैल्यू किसके इक्वल आ रहा था डिस्टेंस अपॉन स्पीड, ये क्या बताएगा टाइम बताएगा। तो ये टोटल वैल्यू कितना आ रहा था 84 मिनट। तो 84 को आर में चेंज करोगे तो कितना आएगा 84 upon sixty, that imply seven by five. यहाँ से डी कॉमन ले लो, ये वैल्यू कितना आएगा one by two plus one by five is equal to कितना हो जाएगा seven by five. So D into seven upon ten is equal to कितना होगा सेवन बाई फाइव। ये सेवन से सेवन कैंसिल, फाइव से ये टू, दैट इम्प्लाई डी का वैल्यू कितना मिल गया हमें 2। हमने टोटल डिस्टेंस कितना अज्यूम करा था थ्री डी, तो total distance three into two that imply कितना मिल जाएगा 6 किलोमीटर। सो हमारा आंसर कौन सा होगा ऑप्शन नंबर बी। तो आप इस क्वेश्चन को कॉन्सेप्ट से भी सॉल्व कर सकते हो, इस क्वेश्चन को लॉजिकली सोच सकते हो विदाउट पेपर और pen. Thanks for watching the video.